हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे और इस कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में कुछ अच्छा कर रहे होंगे। इंजीनियर्स, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। वैसे तो हमारे सारे वीडियो ही आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। यदि आप highway इंफ्रास्ट्रक्चर में काम करते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों, यदि आप highway इंफ्रास्ट्रक्चर में काम कर रहे हैं और मैं आपसे पूछूँ कि आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, तो दोस्तों मैं आपको अपने एक्सपीरियंस के बिहाफ पे बता सकता हूँ, यदि आप highway में काम कर रहे हैं तो आपके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपका morth, जिसको आप ministry of road and transport highway बोलते हैं। ये किसी भी highway engineer के लिए ब्रह्मास्त्र से कम नहीं है, ये किसी भी highway engineer का गीता कुरान बाइबल से कम नहीं है। आप इसकी इंपॉर्टेंस समझ सकते हैं। यदि आप एक अपर लेवल पे काम करना चाहते हैं, आप अथॉरिटीज में काम करना चाहते हैं, आप कंसल्टेंट में काम करना चाहते हैं, तो morth की प्रॉपर नॉलेज होना आपको बहुत ज़रूरी है। तो जनाब, आज के सेशन में हम बात कर रहे होंगे कि जो आपका morth है वो क्या होता है, morth का अभी हम कौन सा लेटेस्ट रिवीजन यूज कर रहे हैं, morth में कितने सेक्शंस हैं, उस सेक्शंस में कौन-कौन से क्लॉजेस हैं और उस क्लॉजेस में आपको क्या-क्या डिटेल दिया रहता है, ये सारी चीजें आज आपको सीखने को मिल रही होंगी। और इंजीनियर्स, इसके साथ-साथ आपके लिए गुड न्यूज भी है। दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारा एप्लीकेशन reinforce Learning App को डाउनलोड नहीं किया तो आप गूगल प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल रहा होगा, वहां पर भी जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आप हमारे एप्लीकेशन में जाएंगे तो वहां पर आपको बहुत सारे फ्री कोर्सेज मिल रहे होंगे और इसके साथ साथ आपको कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से रिलेटेड आपको प्रीमियम कंटेंट भी मिल रहा होगा। आने वाली 26 और 27 तारीख को हम वहां पे एक टेस्ट सीरीज लेके आ रहे हैं। यदि आप उस टेस्ट में पार्टिसिपेट करते हैं और अच्छा परफॉर्म करते हैं तो हम आपको अपने कुछ प्रीमियम कोर्सेज का गिव अवे भी देने वाले हैं, तो इसके लिए आप तैयार रहिएगा। और इंजीनियर्स, मैं हूं Sandeep Singh, professional estimation building engineer, और आप सभी इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर। इंजीनियर्स, मैं आप सभी का reinforce के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। तो आप बने रहिए हमारे साथ और हम करते हैं अपने मुद्दे की बात। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि morth क्या है, जिसको आप ministry of road and transport highway के नाम से जानते हैं। इंजीनियर्स, आप देखेंगे as per constitution of India, हमारे देश के संविधान के अनुसार आप देखेंगे हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट में बहुत सारी मिनिस्ट्रीज हैं जिसको आप मंत्रालय बोलते हैं। जैसे हमारा डिफेंस मिनिस्ट्री हो गया, आपका होम मिनिस्ट्री हो गया, आपका एविएशन मिनिस्ट्री है, आपका फाइनेंस मिनिस्ट्री है, एजुकेशन मिनिस्ट्री है। इसी तरह से हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट में एक आपका मिनिस्ट्री है जिसको आप बोलते हैं ministry of road and transport highway, और इसको अगर आम भाषा में बोलें तो आपका राष्ट्रीय राजमार्ग एवं सड़क परिवहन मंत्रालय, जो कि हमारे माननीय मिनिस्टर nitingadkari जी के पास है, जो कि बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं highway इंफ्रास्ट्रक्चर में, इसलिए उनको रोड करीबी कहा जाता है। अगर हम morth की बात करें तो morth करता क्या है? हमारे देश में जो नेशनल highway बन रहे हैं, जो नेशनल एक्सप्रेसवे बन रहे हैं, उनको प्लान करना, उनको डेवलप करना, उनके मेंटेनेंस को देखना, इसके साथ साथ में हमारी कंट्री का जो रोड ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वो और ज़्यादा बेहतर हो सके और ज़्यादा इफिशियंट हो सके, इसके रिगार्डिंग रूल्स बनाना, रेगुलेशन बनाना, उनको इम्प्लीमेंट कराने की जो सबसे प्रीमियम एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है वो है हमारा morth, जो कि कंट्री के आज़ाद होने से पहले 1942 में स्टेब्लिश हुआ था और अभी तक काम कर रहा है। और इसकी दो चाइल्ड एजेंसीज हैं जिसको आप एन और एनएचआईडीसीएल के नाम से जानते हैं, जो कि नेशनल highway प्रोजेक्ट के साथ डील करती हैं। आई होप अभी आपको समझ में आया होगा morth क्या होता है। यदि हम morth के लेटेस्ट रिवीजन की बात करें तो जो morth का लेटेस्ट रिवीजन है वो आपका फिफ्थ रिवीजन है, जो कि 2013 में आया था और इसको आईआरसी के द्वारा, इंडियन रोड कांग्रेस के द्वारा पब्लिश किया गया था, जिसको आप ऑरेंज बुक के नाम से भी जानते हैं। तो दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते हैं आपको morth का फिफ्थ रिवीजन दिया हुआ, ये देखेंगे ministry of road and transport highway और specification for road and bridge work, ये आपका फिफ्थ रिवीजन है और date publish by the Indian road Congress New Delhi 2013। तो ये हमारा लेटेस्ट रिवीजन है जिसको हम रोड, highway और एक्सप्रेसवे में यूज़ करते हैं। अब हम इसके आगे चलते हैं और इसमें देखेंगे कि कौन-कौन से सेक्शंस हैं और उसमें कौन-कौन सी क्लॉजेस हैं और उसमें आपको क्या-क्या डिटेल दिया हुआ है। तो आप बने रहिए, मैं आपको आगे लेके चलता हूँ और इस वीडियो को आप पूरा देखेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिल रही होंगी और आप अपनी नॉलेज को एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जा रहे होंगे highway इंफ्रास्ट्रक्चर में। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि morth और आईआरसी में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते, उनको हमेशा कंफ्यूजन रहता है कि सर morth और आईआरसी में क्या डिफरेंस होता है। इंजीनियर्स यदि आप इस बात को लेके एक प्रॉपर डिटेल वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं, तो आने वाले समय में मैं इस पर भी एक वीडियो बनाऊंगा, लेकिन आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है। morth का आपका प्रॉपर स्पेसिफिकेशन है जो कि आईआरसी, जो कि टेक्निकल बॉडी है हमारी कंट्री में रोड की डेवलपमेंट को लेकर, उसके द्वारा पब्लिश किया गया। यहाँ पे ये चीज़ प्रॉपर डिटेल में लिखी हुई है, आप देख सकते हैं कि publish by the Indian road Congress on the behalf of government of India, ministry of road and transport highway. तो जो आपके morth के स्पेसिफिकेशंस हैं, जो आपका फिफ्थ लेटेस्ट रिवीजन है, वो आपका इंडियन रोड कांग्रेस के द्वारा पब्लिश किया गया, वो भी किसके बिहाफ पे, morth के बिहाफ पे। अब हम इसके अंदर चलते हैं और इसमें बात करते हैं कि आपको कितने सेक्शंस दिए हुए हैं। दोस्तों यदि हम morth में सेक्शन की बात करें तो इसमें आपको 32 से ज़्यादा सेक्शंस दिए हुए हैं, जो कि 100, 200 और 300 करके 100 की सीरीज में दिए हुए हैं और इसके अंदर आपको बहुत सारे क्लॉजेस मिलेंगे। यदि हम सिर्फ रोड की बात करें, हम सिर्फ highway की बात करें तो आपको 9 और 10 से ज़्यादा सेक्शंस आपको इसमें मिल रहे होंगे। आप यहाँ पे देखेंगे आपको यहाँ पे ये सेक्शन नंबर दिया हुआ है जो कि 100 की सीरीज से स्टार्ट होता है और उसके बाद आप यहाँ पे क्लॉजेस देख सकते हैं और यहाँ पे आपको पेज नंबर दिया हुआ है जिससे डायरेक्टली आप पर्टिकुलर पेज में जाके लैंड कर सकते हैं। तो इसमें 32 से ज़्यादा सेक्शन है जो कि मैं आपको अभी दिखाऊंगा। उसमें 9 से 10 सेक्शन आपके हाईवेज के हैं, रोड्स के हैं, बाकी के जो सेक्शंस हैं वो आपके ब्रिजेस के लिए हैं। आज के सेशन में सिर्फ हम highway पर फोकस करेंगे, बाकी यदि आप चाहेंगे, यदि आप इस वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करके और इस वीडियो में अच्छे कमेंट करके हमारा उत्साह बढ़ाएंगे तो आने वाले सेशंस में हम आपको ब्रिज के सेशंस भी लेके आ रहे होंगे जिसमें हम morth के स्पेसिफिकेशंस की बात करेंगे। तो आप यहाँ पे देखेंगे आपको कितने सारे सेक्शंस दिए हुए हैं और अलग-अलग सेक्शंस में उन्होंने आपको यहाँ पे अलग-अलग डिटेल दी हुई है। ये आपका सेक्शन नंबर 100 है जिसमें आपको जनरल डिटेल्स मिलेंगी, उस पर भी हम बाद में बात करेंगे। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे आपका ये सेक्शन नंबर 200 है जिसमें आपको साइट क्लियरेंस का डिटेल दिया हुआ है। ये देखेंगे ये हमारा क्या है, साइट क्लियरेंस का डिटेल दिया हुआ है। उसके बाद आप देखेंगे आपको नीचे सेक्शन नंबर 300 मिलेगा जिसमें आपको अर्थवर्क, इरोजन कंट्रोल और ड्रेनेज से रिलेटेड डिटेल्स मिलेंगी। और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे आपको ये सेक्शन नंबर 400 दिया हुआ है जिसमें आपको सब बेस, आपका बेस कोर्स और जितनी भी नॉन बिटुमिनस लेयर होती हैं और आपका शोल्डर से रिलेटेड आपको यहाँ पे डिटेल मिल रही होगी, जिस पे अभी हम डिटेल में बात करेंगे। नेक्स्ट देखेंगे 400 के बाद ही आपको 500 दिया हुआ है और 500 में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा। तो 500 में आप देखेंगे जितनी विटामिन से रिलेटेड लेयर्स होती हैं वो सारी लेयर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी और उससे रिलेटेड जो भी काम होता है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। नेक्स्ट देखेंगे 500 के बाद तो आपको 600 सेक्शन मिलेगा और 600 सेक्शन में देखेंगे तो आपको कंक्रीट पेमेंट से रिलेटेड आपको डिटेल मिलेगी, जिसको आप रिजिड पेमेंट बोलते हैं। तो उसमें जो आपकी लेयर्स आती हैं जैसे डीएलसी है, पीक्यूसी और बाकी जो भी उसकी डिटेल्स हैं तो उसका डिटेल आपको यहाँ पे मिल रहा होगा। इसके बाद हमारा 700 सेक्शन आता है, तो 700 सेक्शंस में आप देखेंगे तो आपको जियो सिंथेटिक से रिगार्डिंग जो भी डिटेल्स हैं वो आपको यहाँ पे मिल रही होंगी। नेक्स्ट आपका सेक्शन नंबर 800 आता है, तो सेक्शन नंबर आप 800 में देखेंगे तो यहाँ पे आपको रोड फर्नीचर से रिगार्डिंग आपको सारी डिटेल मिल रही होगी, जिसमें आपके ट्रैफिक साइंस हो गए, मार्किंग्स हो गई और बाकी का जो रोड फर्नीचर्स है, जो आपकी एमिनिटीज़ वगैरह होती हैं रोड साइड्स, उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल रही होगी। नेक्स्ट आप देखेंगे तो आपको 900 मिलेगा, तो सेक्शन नंबर 900 में आप देखेंगे तो quality control for road work, जो भी हमारा रोड का काम हो रहा है उसके रिगार्डिंग उसकी क्वालिटी को कैसे मैनेज करना है, कैसे कंट्रोल करना है, तो उसके रिगार्डिंग डिटेल आपको इसमें मिल रही होगी। और इसके बाद आप देखेंगे तो हमारे पास यहाँ पे बहुत सारे सेक्शंस हैं, आपका 1000 है, आपका 1100 है, आपका 1200 है, तो ये सारी डिटेल्स आपको ब्रिज के रिगार्डिंग दी गई है, जिसको हम आने वाले सेक्शंस में कवर करेंगे। तो अभी हम वापस चलते हैं और आपको प्रॉपर सेक्शंस और उसके क्लॉजेस में लेके चलते हैं कि क्या-क्या चीज़ें आपको वहाँ पे दी रहती हैं। दोस्तों यदि हम सेक्शन 100 की बात करें तो ये देखेंगे ये हमारा क्या सेक्शन 100 है, तो इसमें आपको सारी जनरल डिटेल्स दी हुई है जो कि हम जनरल वर्क करते हैं, जैसे कि आपका जो रोड कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड, highway construction से रिलेटेड जो आपका मटेरियल है और उससे रिलेटेड जो टेस्ट हैं तो उसके क्या स्टैंडर्ड्स होंगे। इसके अलावा जो हमारा कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट है उससे रिगार्डिंग क्या डिटेल्स होंगी, ड्राइंग्स में आपको क्या क्या चीज़ें दी रहती हैं, हमारी साइट की इन्फॉर्मेशन है और जो हमारा रोड और highway वर्क है उसका सेटिंग आउट कैसे करना है, पब्लिक यूटिलिटीज़ से रिगार्डिंग सारी आपको डिटेल्स यहाँ पे मिलेंगी। और इसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे methodology and sequence of work आपको मिल रहा होगा, डिफरेंट आइटम ऑफ वर्क का क्या स्कोप है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। और इसके अलावा जो आपकी फील्ड लेबोरेटरी होती है उससे रिगार्डिंग आपको सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल रही होगी। तो ये सारा जनरल वर्क है, इसको आप एक बार पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल रही होंगी। तो ये आपको पढ़ना है, तो आप पढ़ेंगे तो इसमें सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। क्लियर। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखेंगे, इसमें मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में लेके चलूंगा। ये हमारा साइट क्लियरेंस है, ये देखेंगे तो ये हमारा सेक्शन नंबर 200 है जिसमें आपको साइट क्लियरेंस का डिटेल मिलेगा। तो ये सेक्शन नंबर 200 है। साइट क्लियरेंस में आप देखेंगे तो आपका जो 201 है उसमें आपका सीएनजी का आइटम है और बाकी जो 202 है उसमें हम लोग डिसमेंटलिंग के आइटम्स को देखेंगे।
जो भी आपका कलवर्ट्स हैं, जो भी आपके स्ट्रक्चर्स हैं या फिर जो भी अदर वर्क है उसको डिसमेंटलिंग करना है तो उसका डिटेल आपको यहाँ पे मिलेगा। तो सबसे पहले मैं आपको सीएनजी में लेके चलता हूँ और उसमें दिखाता हूँ कि आपको क्या-क्या डिटेल मिलेगी। तो जो आपका सीएनजी है वो आपका 37 पेज नंबर पे दे रखा है। अगर आप इसमें यहाँ पे इनपुट करेंगे तो आपको चीज़ें देखने को मिल रही होंगी। 37 है तो आप यहाँ पे ये पुट करेंगे तो ये देखेंगे यहाँ पे आपको ये सीएनजी का डिटेल मिल जाएगा। तो ये हमारा सेक्शन नंबर 200 है जहाँ पे आपको सीएनजी का डिटेल दे रखा है जो कि साइट क्लियरेंस में आता है। अब आपको यहाँ पे क्या-क्या डिटेल देखने को मिलेगा ये देखेंगे। आप इसके अंदर देखेंगे, किसी भी सेक्शन के अंदर देखेंगे तो आपको क्या डिटेल मिलेगी। आपको यही डिटेल मिलेगी कि उसमें कौन-कौन से आइटम्स हैं और जो भी आपके आइटम्स बन रहे हैं तो उसका क्या स्कोप है, उसमें हम क्या मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, क्या आपके इक्विपमेंट्स हैं, उसके कंस्ट्रक्शन करने का क्या प्रोसेस है, क्या उसका ऑपरेटिंग प्रोसीजर है, इसके अलावा उसका क्या मेजरमेंट है, उसकी पेमेंट किस तरह से होगी, उसके रेट क्या होंगे, ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिलेगी। मतलब कि कोई भी काम हो रहा है तो उस काम का पूरा यहाँ पे आपको प्रोसेस देखने को मिलेगा। क्लियर। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे ये हमारा क्या है, सीएनजी है, क्लियरिंग और ग्रबिंग। तो इससे रिलेटेड यहाँ पे जो भी काम होगा वो सारी चीज़ें मिलेंगी। जो आपका सीएनजी है तो उसका क्या स्कोप होगा, ठीक है ना। इसके अलावा यहाँ पे देखेंगे मेथड्स, टूल्स और इक्विपमेंट का डिटेल आपको यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है। अब इतना सारा मैं आपको पढ़ के नहीं बता सकता हूँ, लेकिन ये जो कोड बुक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल रहा होगा, आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, तो चीज़ें आप पढ़ के समझ सकते हैं। अदरवाइज गूगल भी करेंगे तो भी आपको morth का फिफ्थ रिवीजन मिल जाएगा, तो उसको पढ़ के आप अपनी नॉलेज को इन्हेंस कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखेंगे, यहाँ पे आपको डिस्पोजल ऑफ मटेरियल्स का डिटेल दिया हुआ है कि आप मटेरियल को कैसे डिस्पोज करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे मेजर ऑफ पेमेंट दिया हुआ है, ठीक है ना। आप यहाँ पे देखेंगे कि जब हम सीएनजी करते हैं तो साथ-साथ में हमारी ट्री कटिंग भी होती है, तो जो ट्री कटिंग होती है उसके अलग-अलग साइजेस होते हैं, तो उसकी आइटम्स भी अलग-अलग बनती है। तो यहाँ पे देखेंगे कटिंग ऑफ ट्रीज को लेके इन्होंने प्रॉपर आपको यहाँ पे डिटेल दिया हुआ है कि 300 हंड्रेड mm से ऊपर जब आपका गर्थ ऑफ ट्री होगा, वो भी ग्राउंड लेवल से एक मीटर ऊपर जाके तो ही हम उसको ट्री में मेजर करेंगे, और उसमें भी आपको ये अलग-अलग आइटम्स आपको दे रखे हैं। ये देखेंगे ये सारी चीज़ें उन्होंने आपको अलग-अलग दे रखी हैं। तो ये सारा डिटेल है। इसके बाद आपको देखेंगे कि जो आपका सीएनजी है उसका रेट कैसे कंसीडर करना है, उसका डिटेल भी आपको यहाँ पे इन्होंने दे रखा है। तो यहाँ पे जो भी चीज़ है बहुत प्रॉपर डिटेल में दे रखी है, आप इसको पढ़ेंगे तो आपको चीज़ें और ज़्यादा समझ में आ रही होंगी कि जो हमारा सीएनजी हो रहा है, जो आपका ट्री कटिंग्स हो रहे हैं, उसमें जो अलग-अलग आइटम्स बन रहे हैं तो उसकी पेमेंट कैसे होगी, उसका रेट कैसे कंसीडर किया जाएगा, जिसके बिहाफ पे गवर्नमेंट आपकी टेंडर रिलीज़ कर रही होती है, कॉन्ट्रैक्टर आपके बिल क्लेम कर रहे होते हैं, आपके बिल पास हो रहे होते हैं, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। तो ये एक आइटम है जो मैंने आपको यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन किया है। आप इसको पढ़ेंगे तो और भी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। मैं आपको किसी एक दूसरे आइटम पे लेकर चलता हूँ ताकि चीज़ें थोड़ी सी और आपकी क्लियर हो जाएं। और बाकी का जो आपको डिटेल है वो आपको अर्थवर्क में मिल जाएगा। जैसे आपका ये साइट क्लियरेंस है तो साइट क्लियरेंस में आपका जो सीएनजी का आइटम बनता है, आपके ट्री कटिंग के आइटम बनते हैं, ठीक है ना, क्लियरिंग और जो ग्रबिंग बोलते हैं, वो सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जाएंगी। और बाकी जो आपका सेक्शन नंबर 300 है, इस सेक्शन नंबर 300 में जो आपके एक्सकवेशन से रिलेटेड जो आपके आइटम बन रहे हैं, सबग्रेड की आइटम बन रही है, ठीक है ना, और बाकी जो भी प्रोटेक्शन वर्क होता है एम्बैंकमेंट का, उसकी सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और उसके बाद आप देखेंगे आपका जो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है 400, तो इसमें आपको जो सब बेस होता है, जो आपकी बेस कोर्स होती हैं और नॉन बिटुमिनस लेयर होती हैं, शोल्डर्स का आपको यहाँ पे डिटेल मिलेगा। तो इसमें आप देखेंगे आपको जितनी भी आपकी सब बेस और बेस कोर्स की लेयर्स हैं उसका डिटेल मिलेगा। आपका जीएसबी का डिटेल है, और भी बहुत सारी लेयर्स दे रखी हैं जो आपने नहीं सुनी होंगी। अभी बहुत सारी नई लेयर्स हैं जो हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, उस पर ट्रायल चल रहा है, उस पर टेस्टिंग चल रही है, तो बहुत सारी नई लेयर्स आपको देखने को मिलती होंगी। यहाँ पे देखेंगे आपको इन्होंने एक सी टी एस पी भी दे रखा है, सीमेंट ट्रीटेड आपका सब बेस दे रखा है, जो कि कभी-कभी आपको ड्राइंग्स में देखने को मिलता है। डब्ल्यू बी एम का इन्होंने आपको डिटेल दे रखा है, जो कि अभी ना के बराबर यूज़ होता है, ठीक है ना। इसके अलावा आप देखेंगे क्रश सीमेंट कंक्रीट सब बेस दे रखा है, आपको डब्ल्यू एम का डिटेल आपको दे रखा है, सी आर एम का डिटेल दे रखा है, बाकी जो शोल्डर्स वगैरह मीडियन वगैरह बन रहा है उसका डिटेल दे रखा है, जो आपके कर्व बन रहे हैं, कर्व और कर्व विद चैनल बन रहे हैं उसका डिटेल दे रखा है, फुटपाथ और जो आपके सेपरेटर्स होते हैं उसका डिटेल दे रखा है। तो इतनी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। नॉर्मली आप देखेंगे ड्राइंग्स में आपको जीएसबी और डब्ल्यू एम के आइटम मिलते हैं, लेकिन कभी-कभी आपको C T S B, C R M के आइटम्स भी मिल सकते हैं, तो आप यहाँ पे जाके पढ़ सकते हैं। जैसे मैं आपको एक आइटम में लेके चलता हूँ तो आप देखेंगे, जैसे हमारा जीएसबी दे रखा है, तो जीएसबी का जो पेज नंबर है वो आपको कितना दे रखा है, 109 दे रखा है। तो मैं आपको इसमें लेके चलता हूँ, ये देखेंगे जैसे ही आप इसमें पुट करेंगे पेज नंबर तो आपका जीएसबी आ गया। अब आपको यहाँ पे जीएसबी की क्या डिटेल मिलेगी ये देखेंगे आप, ये हमारा क्या है, ग्रेनुलर सब बेस है, तो जो आपका आइटम है उसका क्या स्कोप है वो आपको यहाँ पे दे रखा है, इसमें कौन-कौन से मटेरियल्स लगेंगे उसका डिटेल्स आपको यहाँ पे दे रखा है, और जीएसबी में हम कितना ग्रेडिंग यूज़ करते हैं, हो सकता है कि बहुत सारे इंजीनियर्स को पता हो, बहुत सारे इंजीनियर्स को नहीं पता हो, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जीएसबी में हम लोग कितनी ग्रेडिंग यूज़ करते हैं। कई बार इंटरव्यूज में पूछा जाता है कि जीएसबी में कितनी ग्रेडिंग होती है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको जीएसबी में ग्रेडिंग दे रखा है। हम जीएसबी में छः ग्रेडिंग यूज़ करते हैं, one two three four five six, हमारी छः ग्रेडिंग है जो कि हम जीएसबी में यूज़ करते हैं, और इसका यहाँ पे उन्होंने प्रॉपर सीव डिटेल दिया हुआ है। तो हमारा आइटम है, उसका मटेरियल है, और आप यहाँ पे देखेंगे कि जो हमारा जीएसबी है उसको कंस्ट्रक्शन करने का क्या पूरा ऑपरेशन है वो आपको यहाँ पे दे रखा है कि जो जीएसबी है उसको हम कंस्ट्रक्शन करेंगे तो उसका क्या प्रोसेस है। तो यहाँ पर पूरा कंस्ट्रक्शन ऑपरेशन आपको दिया हुआ है कि सब ग्रेड को प्रिपेयर करना है, फिर हमारा जो भी मटेरियल उसको स्प्रेड करना है, कॉम्पैक्ट करना है। उसके बाद आप देखेंगे आपको क्या डिटेल दे रखा है कि आपकी जो सरफेस फिनिशिंग है वो करनी है, क्वालिटी कंट्रोल वर्क करना है, ट्रैफिक का अरेंजमेंट करना है कि उस दरमियान ट्रैफिक कैसे मैनेज होगा, उसके बाद आपका जो पेमेंट है उसका मेजरमेंट कैसे होगा, रेट हम कैसे कंसिडर करेंगे, तो ये सारी चीज़ें इन्होंने आपको यहाँ पे दे रखी हैं। तो ये सारी डिटेल्स हैं जो कि आपको इस पर मिल रही होंगी और ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी ही पड़ेंगी और कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। मैं आपको कितना पढ़ाऊँगा। बाकी आने वाले दिनों में आप देखेंगे तो हम लोग पर्टिकुलर आइटम के ऊपर morth का डिटेल वीडियो लेके आ रहे होंगे। यदि आप चाहेंगे तो पर्टिकुलर आइटम के ऊपर हम एक डिटेल वीडियो बनाएंगे जिसमें हम morth के इंपॉर्टेंट स्पेसिफिकेशंस को डिस्कस कर रहे होंगे। तो ये तो हमारा सेक्शन नंबर 400 हो गया जिसमें हम लोग सब बेस और बेस कोर्स की लेयर को कवर कर रहे थे। और इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट सेक्शन आता है वो 500 है। तो 500 सेक्शंस में आप देखेंगे जितनी भी हमारी बिटुमिन की लेयर होती हैं, जैसे आपका डीबीएम हो गया, डेंस बिटुमिनस मैकेडम हो गया, आपका बिटुमिनस मैकेडम हो गया, डीबीएम थोड़ा सा हाई क्वालिटी का होता है और बीएम थोड़ा सा उससे गरीब टाइप का होता है, बिटुमिन कंटेंट में फ़र्क होता है, ठीक है ना। उसके बाद आपको बिटुमिनस कॉन्क्रीट दे रखा है, आपको प्राइम कोट टैक कोट की डिटेल्स आपको यहाँ पे दे रखी हैं, आपको मैस्टिक अस्फाल्ट की डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो बिटुमिन से रिलेटेड जितने भी आपके आइटम्स बनते हैं, जितनी भी लेयर्स आपको बनती हैं, वो सारी आपको डिटेल यहाँ पे आपको इन्होंने दे रखी है सेक्शन 500 में, और इसके ये सारे आपको क्लॉजेज यहाँ पे देखने को मिल रहे होंगे। तो आप इस पेज नंबर को डाल के वहाँ पे लैंड कर जाएंगे और उसको डिटेल में पढ़ सकते हैं। उसके बाद आपको इन्होंने यहाँ पे सीमेंट कंक्रीट दे रखा है, जहाँ पे आपको सीमेंट कंक्रीट देखेंगे तो बाकी के जो आइटम्स हैं वो तो आपके सेम रहते हैं, बस आपका डीएलसी का नया आइटम इंट्रोड्यूस होता है ड्राई लीन कंक्रीट का, तो उससे रिगार्डिंग आपको यहाँ पे डिटेल मिलेगी कि उसमें क्या स्कोप है, कौन सा मटेरियल है, कितना सीमेंट यूज़ करना है और हम क्या-क्या चीज़ें उसमें यूज़ कर सकते हैं और उसका क्या प्रोसीजर होगा, उसका किस तरह से पेमेंट होगा, किस तरह से रेट आएगा, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेंगी। और उसके बाद देखेंगे आपको सीमेंट कंक्रीट पेमेंट दे रखा है, जिसको आप पीक्यूसी के नाम से जानते हैं, पेमेंट क्वालिटी कंक्रीट के रिगार्डिंग सारी डिटेल आपको यहाँ पे सेक्शन नंबर 600 के 602 क्लॉज में आपको देखने को मिल रही होगी। इसके अलावा जो भी जियो सिंथेटिक का वर्क होता है वो आपको 700 क्लॉज में मिलेगा। अब जियो सिंथेटिक हम कहाँ पे यूज़ करते हैं, जो आपके आरी वॉल्स वगैरह बन रही होती हैं, या फिर जो भी हमारा एम्बैंकमेंट का जो स्लोप होता है उसका हम प्रोटेक्शन वर्क करते हैं, या फिर जो भी आपकी ड्रेन्स वगैरह बनती हैं तो वहाँ पे भी आपको जियो सिंथेटिक वगैरह देखने को मिलता है। इसके बाद देखेंगे जो आपका सेक्शन नंबर 800 है, तो यहाँ पे आपको रोड फर्नीचर से रिगार्डिंग जितनी भी डिटेल्स है वो आपको मिल रही होगी। रोड फर्नीचर से रिगार्डिंग मीन्स कि जो आपके रोड मार्किंग का काम है, ट्रैफिक साइंस का काम है, इसके अलावा बाकी जो भी आपकी ट्रैफिक की डिटेल्स होती हैं वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल रही होंगी। आप ये देखेंगे ट्रैफिक साइंस में क्या क्या होने वाला है वो सारे डिटेल दे रखा है, ओवरहेड साइंस दे रखे हैं, रोड मार्किंग्स दे रखी हैं, और जो आपका रिफ्लेक्टिंग पेमेंट मार्कर्स लगते हैं जिसको आप रोड स्टड या फिर कैटाई बोलते हैं, तो उससे रिलेटेड आपको डिटेल मिल जाएगी। आपके जो रोड डेलिनेटर्स लगते हैं उससे रिगार्डिंग आपको डिटेल मिल रही होगी, और जो भी चीज़ें हैं आपकी रोड फर्नीचर से रिगार्डिंग या फिर जो आपकी बेसाइड एमिनिटीज़ वगैरह होती हैं वो सब चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल रही होंगी। उसके बाद आप देखेंगे कि जो आपका सेक्शन नंबर 900 है तो वहाँ पर आपको रोड वर्क के क्वालिटी के रिगार्डिंग आपको डिटेल्स आपको मिल रही होंगी कि कंस्ट्रक्शन के दरमियान हमें कौन-कौन से टेस्ट करने हैं, किस टेस्ट को किस हिसाब से करना है, उसका क्या प्रोसीजर है, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल रही होंगी। तो इस तरह से आप देखेंगे कि जो morth है उसमें बत्तीस से ज़्यादा सेक्शन दिए हुए हैं हंड्रेड की सीरीज में। तो ये अभी हमने सिर्फ आपके नौ से दस सेक्शंस कवर किए हैं और इसकी डिटेल्स को मैंने आपको बताया है, तो इसको आप जाके पढ़ सकते हैं, चीज़ें समझ सकते हैं, तो आपको एक अच्छे लेवल का नॉलेज मिल रहा होगा जिससे आप एक अच्छे लेवल पर काम कर पाएंगे। तो इंजीनियर्स, इस सेशन के लिए हम इतना ही रखते हैं। यदि आप चाहते हैं कि इस तरह के सेशंस और आएँ, हम इसको और डिटेल में डिस्कस करें, ठीक है ना, हम इसके एक एक क्लॉज को डिटेल में आपके साथ डिस्कस करें, उसके पॉइंट को आपके साथ हाईलाइट करें, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ आप इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Till then keep learning and keep exploring. Thank you so much.